नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel perfect study GS में। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं bihar si mains का प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री थ्री, जिसमें हम लोग अस्सी क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे। ये प्रैक्टिस सेट हम एडुटेरिया बुक का वॉल्यूम टू से चला रहे हैं। और दोस्तों इससे पहले हम दो प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो मेरे प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं दोस्तों। और इसमें हम अस्सी क्वेश्चन कराएंगे और जो बीस क्वेश्चन बच रहा है उसका हम पीडीएफ टेलीग्राम पे दे देंगे, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे देंगे, वहां से आप लोग डाउनलोड जाके कर लीजिएगा और वो उसे बना लीजिएगा। और दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा इसे लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम के माध्यम से, और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होगा। दोस्तों आपसे एक, एक और चीज़ कहना था, हमने platform, platform volume two Bihar SI mains का भी प्रैक्टिस सेट चला रखा है और मेरे प्लेलिस्ट में है वीडियो, उसको आप जाकर देख सकते हैं, आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। और हम प्लेटफॉर्म वॉल्यूम वन का जो अभी वैकेंसी वर्तमान में आया हुआ है, जो नया बुक है, तो प्लेटफॉर्म का वॉल्यूम वन है bihar si पीटी के लिए, तो उसको भी आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि उसमें बीस करंट अफेयर्स दिया हुआ है, पाँच बिहार से दिया हुआ है। और आप लोगों के भी एग्जाम में करंट अफेयर्स कम से कम पाँच तो पूछेगा ही और बिहार से दो या तीन पूछेगा। तो आप लोगों को डेली पच्चीस क्वेश्चन करंट अफेयर्स और बिहार से मिला करके आप लोगों को प्रैक्टिस हो जाएगा, तो आप लोगों को बहुत ही फायदेमंद होगा। तो उस सेट को भी आप लोग बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। आज का पहला क्वेश्चन हो जाएगा कि प्रकाश संश्लेषण होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पादपों के हरे भाग में। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पौधे के हरे भागों में सूर्य के प्रकाश और जल की उपस्थिति में होती है और पौधे के हरे भाग में पर्णहरित यानी कि क्लोरोफिल पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, हम लोग आपको पाँच सेकंड का समय देते हैं क्वेश्चन के लिए, आप लोग बनाइए और कोशिश कीजिएगा कि आप अस्सी क्वेश्चन बनाएं। इससे आपको पता चलेगा कि आपका तैयारी अभी तक क्या कमी रह गया है और उसको आप सुधार सकते हैं। तो आप लोग अस्सी क्वेश्चन देखिएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि बीज किसके बिना अंकुरित हो सकता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पर्याप्त प्रकाश। बीज का अंकुरन बिना प्रकाश के भी संभव है, अतः प्रयुक्त प्रकाश न होने पर भी बीज अंकुरित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा एबोनाइट के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह एक यौगिक है जिसमें एक तिहाई सल्फर और एक तिहाई रबर का मिश्रण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि एसीटी हार्मोन स्रावित होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पीयूष ग्रंथि से। एसीटी हार्मोन अग्र पीयूष ग्रंथि के द्वारा उत्पादित या स्रावित होता है और पीयूष ग्रंथि जो है यह एक कपाल की स्फेनाइड हड्डी में एक गड्ढे में स्थित होता है और इस सेल को हम लोग टर्स, टर्किस, टर्किस कहते हैं और इसका भार जो होता है जीरो दशमलव छः ग्राम होता है और इसे मास्टर ग्रंथि के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि मनुष्य का मस्तिष्क कितने भागों में विभाजित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तीन भागों में। मनुष्य का मस्तिष्क तीन भागों में विभाजित है जो निम्न जो निम्न है, जैसे अग्र मस्तिष्क हो जाएगा आपको, मध्य मस्तिष्क हो जाएगा और पश्च मस्तिष्क हो जाएगा। हमारा मस्तिष्क जो है वह क्रेनियम, क्रेनियम, क्रेनियम नामक हड्डी के खोल में बंद रहता है जो आठ हड्डी से मिलकर बना होता है और हमारे मस्तिष्क का औसत भार जो होता है वह चौदह सौ ग्राम होता है और हमारे मस्तिष्क और क्रेनियम के बीच में तीन झिल्ली पाई जाती है जिन्हें संयुक्त मेनिंजीज कहते हैं। क्या कहते हैं? तो संयुक्त मेनिंजीज कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि पक्षियों को उड़ने से रोकने की प्रक्रिया कहलाती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ब्रेलिंग। पक्षियों को उड़ने से रोकने की प्रक्रिया ब्रेलिंग कहलाती है। दोस्तों आप लोग अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं अस्सी में आपका कितना आ रहा है। और दोस्तों कोशिश कीजिए कि आप लोगों को सौ में कम से कम अगर जनरल से हैं तो सेवेंटी फाइव प्लस मंगाने का कोशिश कीजिए, उसी के अनुसार आप लोग अपना कैटेगरी वाइज कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सा रोग प्रायः वायु के माध्यम से फैलता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ट्यूबरकुलोसिस, जिसको हम लोग टीबी कहते हैं। खसरा, ट्यूबरकुलोसिस, स्मॉल पॉक्स आदि बीमारियों के कारक प्रायः वायु के माध्यम से फैलते हैं। प्लेग के बारे में हम लोग चर्चा कर लेते हैं। तो प्लेग जो होता है वह फेफड़ा, इससे प्रभावित अंग फेफड़ा होता है और इस, इसके जीवाणु का नाम है, यह जीवाणु के द्वारा होने वाला जितना भी चारों रोग दिया हुआ है यह जीवाणु के द्वारा होने वाला रोग है। तो प्लेग जो है यह पास्चुरेला पेस्टिस नामक जीवाणु के कारण होता है प्लेग। टाइफाइड से प्रभावित अंग आंत होता है, यह साल सालमोनेला टाइफी नामक जीवाणु के कारण होता है। और आपको ट्यूबरकुलोसिस को हम लोग टीबी भी कहते हैं, यक्ष्मा भी कहते हैं और क्षय रोग भी कहते हैं। और इससे प्रभावित अंग फेफड़ा होता है, जिसको इसके जीवाणु का नाम माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस है। और ये चार नंबर में हैजा दिया हुआ है, इससे प्रभावित अंग आंत होता है और इसके जीवाणु का नाम विब्रियो कॉलेरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि टॉक्सिकोलॉजी का संबंध किसके अध्ययन से है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि विषों से। जीवों के ऊपर रसायनों के प्रतिकूल प्रभाव के संबंधित अध्ययन को विष विज्ञान कहते हैं और इसमें विषाक्तता के लक्षणों, प्रक्रिया, चिकित्सा एवं जांच आदि का अध्ययन किया जाता है। अच्छा, ऑप्शन नंबर ए हम लोग देख लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए वायरस दिया है, तो वायरस के अध्ययन को वायरोलॉजी कहलाता है। उसके बाद बैक्टीरिया दिया हुआ है, बैक्टीरिया जीवाणुओं का अध्ययन बैक्टीरियोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है, जो कि सूक्ष्म जैविकी की एक शाखा है। और रोग दिया हुआ है, तो जो महामारी जो है वह रोग के अध्ययन से संबंधित है, वह है एपिडेमियोलॉजी। एपिडेमियोलॉजी जो है इस इसको हम लोग रोगों से अध्ययन यानी कि महामारी से, महामारी रोग के अध्ययन से संबंधित है। एपिडेमियोलॉजी, एपियो एपिडेमियोलॉजी, एपिडेमियोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, टरबाइन और डायनेमो से बिजली प्राप्त करने में किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मैकेनिकल ऊर्जा। विद्युत जनित्र के द्वारा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। विद्युत जनित्र का सिद्धांत विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित है। टरबाइन को जल की धारा से चलाकर विद्युत का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, चॉकलेट स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकते हैं क्योंकि उसमें निम्न में से किसकी मात्रा अधिक होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, nickel. Chocolate में कैडमियम एवं निकेल की मात्रा अधिक होती है, इसलिए यह स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि ग्लाइकोजन, स्टार्च तथा सेलुलोज किसके बहुलक है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ग्लूकोज। स्टार्च, सेलुलोज, सेलोबायोज और माल्टोज कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज से ही बने हैं। चीनी और दूध शर्करा जैसी कुछ शर्कराओं में अन्य शर्कराओं के साथ यह संयुक्त पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि तारों के विभिन्न समूह के द्वारा बनाई गई विभिन्न आकृतियां क्या कहलाती है? इसका राइट आंसर करना है।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसको हम लोग नक्षत्र मंडल कहते हैं। रात्रि के समय आसमान की ओर देखते समय तारों के विभिन्न समूहों के द्वारा बनाई गई आकृतियां दिखाई देती है, इसे हम लोग नक्षत्र मंडल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि नासा के किस मिशन का नाम जूनो है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बृहस्पति। जूनो अमेरिकी अंतरिक्ष अनुसंधान परिषद नासा द्वारा हमारे सौरमंडल के पांचवें ग्रह यानी कि बृहस्पति पर अध्ययन करने के लिए पृथ्वी से 5 अगस्त 2011 को छोड़ा गया एक अंतरिक्ष शोधयान है। इसके लॉन्च के 5 साल बाद यानी कि 5 जुलाई 2016 को यह बृहस्पति ग्रह के कक्षा में प्रवेश कर गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आदर्श वोल्ट मीटर की प्रतिरोधकता क्या होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अनंत। किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विभवांतर को मापने के लिए वोल्टामीटर का प्रयोग किया जाता है। आदर्श वोल्टमीटर का प्रतिरोध अनंत होता है और आदर्श अमीटर का प्रतिरोध जो होता है वह शून्य होना चाहिए। और वोल्टमीटर को वोल्टमीटर को परिपथ में समानांतर क्रम में लगाया जाता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, मानव शरीर का प्रतिरोध यानी कि शुष्क हवा में लगभग कितना होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दस के पावर तीन ओम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि पृष्ठ तनाव किसके कारण पैदा होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अणुओं के बीच ससंजक बल के कारण। प्रत्येक पदार्थ अणुओं से मिलकर बना होता है जिनके बीच आकर्षण बल कार्य करता है और एक ही पदार्थ के अणुओं के मध्य लगने वाले आकर्षण बल को हम ससंजक बल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि पर, पत्थर को ठोकर मारने से व्यक्ति को चोट लगने का कारण है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि प्रतिक्रिया। न्यूटन गति के तृतीय नियम के अनुसार प्रत्येक क्रिया के साथ उसमें बराबर परिमाप एवं विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि कोशिका के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सर्वप्रथम कोशिका की खोज रॉबर्ट कोच के द्वारा की गई। यह कथन सही नहीं है। सर्वप्रथम कोशिका की खोज सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में रॉबर्ट हुक के द्वारा किया गया था। कोशिका जीवों की मूलभूत संरचना इकाई है और कोशिकाएं मिलकर ऊतक का निर्माण करती है तथा ऊतकों से अंगों का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि सेफ्टी माचिसों के शीर्ष में होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी लाल फास्फोरस। माचिस को जलाने के लिए माचिस की तीली के ऊपर लाल फास्फोरस की कोटिंग का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि एल्युमिनियम को शुद्ध किया जा सकता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी विद्युत अपघटन के द्वारा। एल्यूमिना से विद्युत अपघटन द्वारा शुद्ध एल्युमिनियम प्राप्त होता है और एल्युमिनियम धातु विद्युत तथा ऊष्मा का चालक तथा काफ़ी हल्की होती है। इसके कारण इसका उपयोग हवाई जहाज के पुर्जों को बनाने में किया जाता है। और भारत में जम्मू कश्मीर, मुंबई, कोल्हापुर, जबलपुर, रांची, सोनभद्र, बालाघाट तथा कटनी में बॉक्साइट के विशाल भंडार पाए जाते हैं। उड़ीसा स्थित नालको, नालको जो है वो दुनिया की सबसे सस्ती एल्युमिनियम बनाने वाली कंपनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्न में से कौन सा तत्व उत्कृष्ट गैस का उदाहरण है। इसका राइट आंसर करना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि हीलियम। उत्कृष्ट गैस का उदाहरण कौन है? तो हीलियम है। हीलियम एक उत्कृष्ट गैस है जो आवर्त सारणी के 18वें वर्ग में रखी गई है। अक्रिय गैस को उत्कृष्ट गैस कहा जाता है। अक्रिय गैस को उत्कृष्ट गैस कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि एरोसोल का उदाहरण है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी धुआं। सूक्ष्म ठोस कणों अथवा तरल बूंदों के हवा या किसी अन्य गैस में कोलाइड को एरोसोल कहा जाता है। धुंध, धूल, वायुमंडलीय प्रदूषण कण तथा धुआं एरोसोल के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कागज बनाया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पौधों के सेलुलोज से। सेलुलोज एक कार्बोहाइड्रेट है जो पौधों में पाया जाता है। इसी सेलुलोज के रेशों को मिलाकर एक पतली चद्दर का रूप देकर कागज बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आप लोगों को सही मिलान इसको बताना है। पीतल, डच मेटल, कांसा, शोल्डर। पीतल, डच मेटल, कांसा, शोल्डर। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Dutch metal जो हो जा हो जाएगा तांबा प्लस जस्ता, यह सही मेल है। और पीतल जो हो जाएगा आपका पीतल तांबा प्लस जस्ता हो जाएगा। यहाँ पे टीन दिया हुआ है, गलत है, तांबा प्लस जस्ता पीतल हो जाएगा। और कांसा जो दिया हुआ है तो कांसा होता है तांबा प्लस टीन, तो यहाँ जस्ता के जगह तांबा हो जाएगा, यानी कि तांबा प्लस टीन हो जाएगा कांसा। और सोल्डर जो है, सोल्डर सीसा प्लस टीन, तो सीसा दिया हुआ है जस्ता के जगह पे आपको टीन हो जाएगा, यानी कि सीसा solder plus tin. Next question देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि विश्वव्यापी महान आर्थिक मंदी किस वर्ष आई थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ उनतीस। विश्वव्यापी आर्थिक मंदी की अवधि विभिन्न देशों के लिए अलग अलग है, परंतु इसकी शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ उनतीस से मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि किसी व्यक्ति के वास्तविक जीवन स्तर का आकलन किया जा सकता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रति व्यक्ति आय के द्वारा। समाज में किसी व्यक्ति के जीवन स्तर का आकलन उसके प्रति व्यक्ति आय के द्वारा लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आय तथा उपभोग में किस प्रकार का संबंध है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रत्यक्ष संबंध है। आय के बढ़ने पर उपभोग व्यय बढ़ता है, परंतु उपभोग में होने वाले वृद्धि आय में होने वाले वृद्धि से कम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि पृथ्वी के विभिन्न स्थल रूपों जैसे पर्वत, घाटी, पठार और मैदानों का निर्माण किन प्रक्रियाओं के परिणाम स्वरूप है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आंतरिक और बाह्य प्रक्रिया के कारण। पृथ्वी पर अनेक प्रकार के स्थल रूप होते हैं, इनमें मुख्य है पर्वत है, पठार है, मैदान। और विभिन्न स्थल रूपों के निर्माण में दो प्रक्रियाओं का हाथ रहता है और इन प्रक्रियाओं को आंतरिक प्रक्रिया तथा बाह्य प्रक्रिया कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि देश में किन तीन वर्षों की अवधि को योजना अवकाश के रूप में मनाया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर तक तीन वार्षिक योजना बनाई गई है और इस अवधि को योजना अवकाश यानी कि प्लान हॉलीडे कहा गया है। और योजना अवकाश का प्रमुख कारण भारत पाक संघर्ष तथा सूखा के कारण संसाधनों की कमी के चलते मूल स्तर में काफ़ी वृद्धि रही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि हरित क्रांति का प्रभाव मुख्य रूप से किन किन क्षेत्रों में था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश। भारत में हरित क्रांति का प्रभाव संपूर्ण भारत में न होकर पंजाब, हरियाणा तथा पश्चिम उत्तर प्रदेश क्षेत्रों तक ही सीमित रहा और इन क्षेत्रों के किसान संपन्न थे तथा हरित क्रांति में उपयोग की जाने वाली तकनीकों की मांगों को पूरा कर सकते थे, इसलिए यहाँ के किसानों ने खेती के आधुनिक तरीकों का सबसे पहले प्रयोग किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जैव उर्वरक कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Azospirillum. Azospirillum जो है वह जैव उर्वरक है। फसल उत्पादन के लिए कृषि वैज्ञानिकों ने प्रकृति प्रदत्त जीवाणुओं को पहचान कर उनसे विभिन्न प्रकार के पर्यावरण हितैषी उर्वरक तैयार किए हैं, जिन्हें हम जैव उर्वरक यानी कि बायो फर्टिलाइजर या जीवाणु खाद कहते हैं, जो एजोस्पिरिलम जैव उर्वरक का उदाहरण है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दोस्तों जो भी हम डिस्कशन करा रहे हैं आप लोग ध्यान से इसे सुनिएगा, इससे आपको बहुत ही फायदा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर पूर्वी मानसून से किस प्रदेश में वर्षा होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तमिलनाडु। उत्तर पूर्वी मानसून की वर्षा भारत की वार्षिक वर्षा में अक्टूबर से दिसंबर, अक्टूबर से दिसंबर के बीच लगभग 20% योगदान करती है और दक्षिण पश्चिम मानसून की अपेक्षा उत्तर पूर्वी मानसून कम वर्षा करती है, लेकिन यह वर्षा दक्षिण भारत में विशेष रूप से तमिलनाडु राज्य के लिए महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि कौन सा पर्वत हिमालयी श्रृंखला का अंग नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Aravalli. Kunlun, Karakoram, Hindu Kush Himalaya श्रृंखला का अंग है, अरावली इस श्रृंखला का अंग नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्न में से कौन सा जोड़ा गलत है, इसका मिलान करना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पेरियार अभ्यारण्य जो है यह आंध्र प्रदेश दिया हुआ है, यह गलत है। पेरियार अभ्यारण्य जो है यह केरल राज्य में है। और आपको बांदीपुर अभ्यारण्य कर्नाटक सही है, सरिस्का अभ्यारण्य राजस्थान ये भी सही है, और अन्नामलाई अभ्यारण्य तमिलनाडु यह भी सही है। और पेरियार नदी, पेरियार उद्यान को वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे से हाथी संरक्षण परियोजना के अंतर्गत भी लाया गया है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि सबसे बड़ी मानव निर्मित झील कौन सी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Govind Sagar झील। गोविंद सागर झील जो है हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले में स्थित एक मानव निर्मित जलाशय है। यह झील सतलज नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस शहर को भारत का शून्य मील केंद्र के नाम से जाना जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Nagpur. Nagpur शहर को भारत के शून्य मील केंद्र जीरो माइल सेंटर के नाम से जाना जाता है। यह महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, झूम कृषि किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी स्थानांतरण कृषि से। भारत के पूर्वोत्तर पहाड़ियों पर जनजातियों द्वारा की जाने वाली इस प्रकार की कृषि को झूम कृषि कहते हैं और झूम कृषि को स्थानांतरण कृषि भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोयले का सबसे बड़ा भंडार किस राज्य में है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी झारखंड। 2018 के आंकड़े के अनुसार कोयला भंडार के मामले में झारखंड प्रथम स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि भारत में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि तापीय ऊर्जा। 30 नवंबर 2019 के अनु आंकड़ों के अनुसार भारत में कुल ऊर्जा में ताप विद्युत का योगदान जो है वह सड़सठ दशमलव सात प्रतिशत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि बलतोरो हिमनद स्थित है, बालतोरो हिमनद स्थित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए काराकोरम पर्वतमाला में। बालतोरो ग्लेशियर ध्रुवीय क्षेत्रों से बाहर सबसे लंबे यानी कि तिरसठ किलोमीटर ग्लेशियरों में से एक है। यह काराकोरम पर्वत श्रृंखला से होकर गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि अकाल तख्त का निर्माण किसने किया था? इसका राइट आंसर करना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गुरु हरगोबिंद। सिखों के छठे गुरु हरगोबिंद ने अकाल तख्त की स्थापना की थी तथा उन्होंने सिखों को एक लड़ाकू जाति के रूप में परिवर्तित किया था। कौन गुरु थे? थे छठे गुरु थे। और गुरु रामदास क्या थे? तो गुरु रामदास चौथे गुरु थे। अकबर ने बीबी भानी की भानी को 500 बीघा भूमि दी और गुरु रामदास ने इसी भूमि पर अमृतसर नामक जलाशय अमृतसर नामक जलाशय खुदवाया और अमृतसर नगर अमृतसर नगर की स्थापना की किसने? तो गुरु रामदास ने, चौथे गुरु थे। और गुरु तेग बहादुर गुरु तेग बहादुर के बारे में जान लेते हैं। तो गुरु तेग बहादुर जो थे वह सिखों के नौवें गुरु थे और इस्लाम स्वीकार नहीं करने के कारण औरंगजेब ने औरंगजेब ने इन्हें मरवा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा, गुरु नानक के बारे में जान लेते हैं। तो गुरु नानक जो है वह सिख संप्रदाय की स्थापना का श्रेय गुरु नानक को है, जो कि यह प्रथम गुरु है। और गुरु नानक ने गुरु का लंगर नामक निःशुल्क सहभागी भोजनालय स्थापित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि सूफी आंदोलन मूलतः कहाँ से प्रारंभ हुआ? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि फारस, पर्सिया से। माना जाता है कि सूफीवाद पर्सिया में करीब एक हजार साल पहले जन्म जन्मा। राबिया अल अदहम, मंसूर अल्लाज जैसे शख्सियतों को इनका प्रणेता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि मेहरौली में जंग रहित लौह स्तंभ किसने स्थापित किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि गुप्त वंश। मेहरौली का लौह स्तंभ गुप्त शासक चंद्रगुप्त द्वितीय ने बनवाया था। अच्छा, गुप्त वंश की स्थापना किसने किया था? तो श्रीगुप्त ने किया था। सातवाहन वंश की स्थापना किसने किया था? तो सिमुक ने किया था। मौर्य वंश की स्थापना किसने किया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा किया गया था। और कुषाण वंश के संस्थापक थे कु, कुजल कटफिसेस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि अशोक ने किस बौद्ध साधु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म अपनाया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उपगुप्त। दीप दीपवंश एवं महावंश के अनुसार उपगुप्त से प्रभावित होकर अशोक ने बौद्ध धर्म अपनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि कर्म का सिद्धांत किस दर्शन से संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मीमांसा से। कर्म का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो मीमांसा से। अच्छा, न्याय दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? तो न्याय दर्शन के प्रवर्तक गौतम मुनि थे। सांख्य दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? तो सांख्य दर्शन के प्रतिपादक कपिल मुनि थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ पर निम्नलिखित में से किसका लेख मिलता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Jahangir. Prayag प्रशस्ति स्तंभ को दो हजार दो सौ ईस्वी में दो सौ ईस्वी में समुद्रगुप्त द्वारा कौशाम्बी से प्रयाग लाया गया और तब उसके दरबारी कवि हरिसेन रचित प्रयाग प्रशस्ति लेख इस पर खुदवाया गया। बाद में सोलह सौ पाँच ईस्वी में इस स्तंभ पर मुगल सम्राट जहांगीर के राज तिलक का उल्लेख भी इस पर खुदवाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि वह सुल्तान कौन था जिसने खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार कर दिया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Alauddin Khilji. Alauddin Khilji ने खलीफा के अधिकारों को मानने से इनकार कर दिया तथा जबकि कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी ने स्वयं को खलीफा घोषित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि अलवार संतों का आविर्भाव निम्नलिखित में से किस आधुनिक राज्य से हुआ? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तमिलनाडु। पूर्व मध्यकाल में दक्षिण भारत के तमिल क्षेत्र यानी कि तमिलनाडु में भक्ति की दो संत धाराओं अलवार एवं नयनार का विकास हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखित गान जन गण मन सर्वप्रथम जनवरी उन्नीस सौ बारह में किस नाम से प्रकाशित हुआ? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी भारत भाग्य विधाता। जनगण मन पहली बार उन्नीस सौ बारह में तत्वबोधिनी नामक पत्रिका में हुआ था, तब इसका शीर्षक भारत भाग्य विधाता रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह निम्न स्थानों पर हुआ था, उसका सही क्रम बताएं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पहले हो जाएगा आपको कहाँ, तो मेरठ, मेरठ के बाद दिल्ली, दिल्ली के बाद आपका बैरकपुर में हो जाएगा, उसके बाद आपका झांसी में हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि चटगांव शस्त्रागार पर धावा किसके नेतृत्व में बोला गया था?
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सूर्य सेन। अठारह अप्रैल अठारह अप्रैल 1930 को सूर्य सेन के नेतृत्व में चटगांव पर धावा बोला गया और सूर्य सेन को लोग प्यार से मास्टर दा कहते थे, ये भी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गांधी जी के सत्याग्रह के तीन प्रमुख स्वरूप कौन से हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी असहयोग, सविनय अवज्ञा तथा बहिष्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि क्रीमिया युद्ध का समापन किस समझौते के तहत हुआ? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पेरिस समझौता। क्रीमिया का युद्ध पेरिस संधि द्वारा समाप्त किया गया था और 30 मार्च 30 मार्च 1856 को हस्ताक्षर किए गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन मगध का शासक नहीं रहा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Prasenjit. Bimbisara, Ajatashatru, Mahapadmananda Magadh के महत्वपूर्ण राजा थे, जबकि प्रसेनजीत कौशल महाजनपद का राजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि वर्ष 1977 में किसकी अध्यक्षता में पंचायती राज की जांच करने के लिए एक सरकारी समिति नियुक्त की गई? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Ashok Mehta. Panchayati Raj को अधिक प्रभावशाली बनाने के लिए जनता पार्टी सरकार ने 1977 में अशोक मेहता समिति का गठन किया। अशोक मेहता समिति ने 1978 में सरकार को अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि राज्य विधानसभा तथा लोकसभा में महिलाओं के लिए आरक्षण बिल में कितने प्रतिशत आरक्षण की बात की गई है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तैंतीस परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा आपको, नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि आरक्षित निर्वाचित क्षेत्र से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि केवल एक। भारतीय संविधान में कमजोर वर्ग के लिए आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था की गई है, यानी कि यही आपका सत्य है। हमारा संविधान प्रत्येक नागरिक को अपना प्रतिनिधि चुनने और जनप्रतिनिधि चुने जाने का अधिकार देता है और भारतीय संविधान में कमजोर वर्गों के लिए आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र की विशेष व्यवस्था है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि राज्यसभा का सदस्य बनने हेतु न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तीस वर्ष। यानी कि भारत की संसद राष्ट्रपति और दोनों सदनों से मिलकर बनती है। निचले सदन को लोकसभा तथा उच्च सदन को राज्यसभा कहते हैं और राज्यसभा के सदस्यों के निर्वाचन के लिए न्यूनतम आयु तीस वर्ष है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा दोस्तों, इससे हम लोग कुछ डिस्कशन कर लें। तो उपराष्ट्रपति जो होते हैं वह राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं। उपराष्ट्रपति राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं और सभापति, सभापति और उपसभापति का उल्लेख संविधान के अनुच्छेद 89 में है, 89 में है। और भारत की जो संसद जो है उसकी चर्चा संविधान के अनुच्छेद 79 में है। और इसमें राज्यसभा में जो एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष के बाद सेवानिवृत्त होते हैं, इसकी चर्चा संविधान के अनुच्छेद तिरासी के एक में है। और राज्यसभा में बारह सदस्यों का मनोनयन राष्ट्रपति करते हैं और राज्यसभा के सदस्यों की अधिक से अधिक संख्या 250 हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि संविधान, संविधान की प्रामाणिकता संसद से ज़्यादा है क्योंकि, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि संविधान यह बताता है कि संसद कैसे बनाई जाए और उसे कौन कौन सी शक्तियां प्राप्त होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा कब पारित किया गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 22 जनवरी 1947 को। 22 जनवरी 1947 को संविधान सभा द्वारा भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव पारित किया गया। यह प्रस्ताव 13 दिसंबर 1946 को, यानी कि ऑप्शन नंबर ए, 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में जवाहरलाल नेहरू द्वारा पेश किया गया था। दोस्तों आप लोग कोशिश कीजिएगा पूरा वीडियो देखें, 80 क्वेश्चन बनाएं और कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपका कितना मार्क्स आ रहा है। अब आपको पूरा पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे देंगे, वहां से ज्वाइन कीजिएगा, आप लोग को पीडीएफ मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों पीडीएफ आप लोग को एक दिन के बाद में ही मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नहीं तो इसके बारे में जानकारी हम टेलीग्राम पर दे देंगे कि पीडीएफ आप लोग को कब मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि अकबर की गुजरात विजय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असत्य है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इस अभियान में मिर्जाओं ने अकबर का साथ दिया। अकबर के गुजरात अभियान का एक कारण विद्रोही मिर्जाओं को गुजरात में शक्तिशाली होने से रोकना था, क्योंकि मिर्जाओं ने गुजरात में शरण ली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मिलान करना है। अनुच्छेद 17 कौन सही है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद तीन सौ बावन आपात की घोषणा। और अनुच्छेद 17 के बारे में जान लेते हैं। तो अनुच्छेद 17 जो है अस्पृश्यता का अंत। अनुच्छेद 78 जो है यह प्रधानमंत्री का कर्तव्य अनुच्छेद 78 में है। अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में क्या है? तो राज्य में विधान परिषद का गठन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि भूमि सुधार किस सूची के विषय के अंतर्गत आता है? इसका राइट आंसर करना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राज्य सूची के अंतर्गत आता है। राज्य भूमि सुधार अधिनियमों को संवैधानिक सुरक्षा प्रदान करने हेतु नौवीं अनुसूची में प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से किन उद्योग निम्नलिखित निम्नलिखित में से किन उद्योगों को सनराइज उद्योग कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक, दो और तीन, यानी कि सूचना उद्योग, सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग, शिक्षा से संबंधित उद्योग और चिकित्सा उद्योग को हम लोग सनराइज उद्योग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि कैबिनेट में सम्मिलित होते हैं, कैबिनेट में सम्मिलित होते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केवल कैबिनेट मंत्री। कैबिनेट मंत्रिमंडल भारत गणराज्य में कार्यकारी अधिकार का प्रयोग करता है। इसमें वरिष्ठ मंत्री सम्मिलित होते हैं जिनका नेतृत्व प्रधानमंत्री करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि किस गुजराती व्यक्ति ने वास्को डी गामा को कालीकट तक पहुंचने में मदद किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Abdul Majid. चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में पुर्तगाली यात्री वास्को डी गामा कालीकट पहुंचा और इस पुर्तगाली यात्री को मार्गदर्शन गुजराती व्यक्ति अब्दुल मजीद ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि करगम तथा कवलतम लोकनृत्य का संबंध किस राज्य से है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Tamil Nadu. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि नीचे दिए गए घास स्थलों पर विचार कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक, तीन और चार। कौन सा उष्णकटिबंधीय घास स्थल के उदाहरण है? तो आपका सवाना है, कंपोस है और लानोस है। यह उष्णकटिबंधीय घास स्थल के उदाहरण है। और सवाना जो है आपको अफ्रीका में है, कंपोस है जो ब्राजील में है और लानोस जो है जो वेनेजुएला में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि भारत में केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की स्थापना कब की गई? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ पचासी, यानी कि फरवरी उन्नीस सौ पचासी में केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की स्थापना की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हेमावती किसकी सहायक नदी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कावेरी। दक्षिण पूर्व में प्रवाहित होकर कावेरी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है। सिमसा, हिमावती, भवानी इसकी उपनदियां है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा खिलाड़ी तीरंदाजी खेल से संबंधित नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Aparna Popat. Aparna Popat एक बैडमिंटन खिलाड़ी है और डीला बनर्जी, लिम्बा राम और दीपिका कुमारी तीरंदाजी से संबंधित खिलाड़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
बास्केटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि पाँच। बास्केटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या पाँच, उसके बाद आपका पोलो में खिलाड़ियों की संख्या चार, कबड्डी में खिलाड़ियों की संख्या सात और वॉलीबॉल में खिलाड़ियों की संख्या छः होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से किस मुख्य शैली में कथा भाव हमेशा महाभारत या रामायण से किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी में श्री राम का जन्म से लेकर राजगद्दी तक की कथा को नृत्यबद्ध किया जाता है और इससे विष्णु के दस अवतारों का चित्रण भी किया जाता है। इसमें कृष्ण, राम, बुद्ध, कलिक आदि या उनके कथानक की अभिव्यक्ति कुचिपुड़ी का ही है। कुचिपुड़ी कहाँ का लोकनृत्य है? आंध्र प्रदेश का। ओडिसी कहाँ का है? ओडिशा का। मोहिनीअट्टम कहाँ का है? तो केरल का। भरतनाट्यम कहाँ का है? तो तमिलनाडु का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पुष्कर मेले का आयोजन कहाँ होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Ajmer. Rajasthan के अजमेर में पुष्कर मेले का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सुमेलित करना है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि ऑप्शन एक और तीन जो है वह सही सुमेलित है। कमल का फूल संस्कृति और सभ्यता का प्रतीक सही है। और आपका तीन नंबर में है लाल त्रिकोण परिवार परिवार नियोजन, ये भी सही है। लेकिन आपको ऑप्शन जो दो दिया हुआ है सफ़ेद झंडा जो दिया हुआ है यह संधि या समर्पण का प्रतीक है, शांति का प्रतीक नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि निम्नलिखित में से रंगराजन समिति का संबंध है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए भुगतान संतुलन। कर सुधार जो है वह चेलैया समिति। उसके बाद बैंक सेवा सुधार हो जाएगा गोईपोरिया समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देश का सबसे लंबा रेल रोड ब्रिज किस नदी पर बनाया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ब्रह्मपुत्र नदी। बोगीबील पुल ब्रह्मपुत्र पर भारत का सबसे लंबा रेल सह सड़क पुल जो दक्षिण में डिब्रूगढ़ को उत्तर में देहामजी से जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डफला आबोर पहाड़िया किस पूर्वोत्तर राज्य में अवस्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Arunachal Pradesh. Next question देखते हैं, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम की शुरुआत कब की गई? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 2006। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम नरेगा की शुरुआत 2 फरवरी 2006 को आंध्र प्रदेश राज्य से किया गया। इसका नाम 2 अक्टूबर 2009 को परिवर्तित करके महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना यानी कि मनरेगा कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले दुनिया के पहले तेज गेंदबाज कौन बने? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B James Anderson. James Anderson जो इंग्लैंड के तेज गेंदबाज हैं, पहले गेंदबाज बने हैं जो 600 से अधिक विकेट लिए हैं।
यानी कि यह इससे पहले जो लिए थे वह स्पिन गेंदबाज थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान स्थित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि भोपाल में। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान जो भोपाल में स्थित है और वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन था दोस्तों। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा और कोशिश कीजिएगा कि 80 क्वेश्चन पूरा देखें। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा इसे लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम के माध्यम से, और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें क्योंकि जो भी मैं वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको पहले प्राप्त होगा। तो दोस्तों आपको जो भी अगर डाउट होगा आप कमेंट में पूछ सकते हैं, हम आपको जवाब देंगे, उसका सही सॉल्यूशन आपको बताएंगे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।